हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new Bajaj Pulsar NS two hundred versus Bajaj Pulsar two twenty F के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोनों बाइक के बीच में कंप्लीट कंपैरिजन करने वाले हैं कि हमें दोनों बाइक में क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। आज की वीडियो इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि दोनों बाइक का जो कंपैरिजन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है। सो दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं प्राइस कंपैरिजन के बारे में कि प्राइस में हमें दोनों बाइक में क्या डिफरेंस देखने को मिल जाता है। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा अपनी बजाज पल्सर जो एन एच टू हंड्रेड है वो एक्स रूम प्राइस आ रही है लगभग one lakh forty nine thousand, एक लाख उनचास हज़ार रुपये के आसपास की हमें ये बाइक जो है एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। वही दोस्तों बात करें टू ट्वेंटी एफ के बारे में तो टू ट्वेंटी एक्स रूम प्राइस आती है one lakh thirty seven thousand, एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है हमें two twenty F ex showroom price देखने को मिलती है। मतलब अगर हम दोनों का कंपैरिजन करें तो दोनों बाइक में लगभग हमें बारह से तेरह हज़ार रुपये के आसपास का जो प्राइस डिफरेंस है वो हमें दोनों बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा भी नहीं है लेकिन बहुत कम भी नहीं है। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों दोनों के कंपेरिजन में। सबसे पहले दोस्तों दोनों के फ्रंट लाइट में आते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों एनएस के बारे में तो पहले एनएस में आपको छोटी छोटी जो बल्ब पायलट लैंप है वो आपको देखने को मिलती है, लेकिन दोस्तों टू ट्वेंटी एफ में आप लोगों को जो है उसमें भी आपको पायलट लैंप ही देखने को मिलेगी। वही दोस्तों अगर हम बात कर लें अपनी मेन लाइट के बारे में तो मेन लाइट में एन एच टू हंड्रेड में आपको फुली जो हेलोजन लाइट है वो आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन अपनी जो टू ट्वेंटी एफ है दोस्तों उसमें आप लोगों को प्रोजेक्टर लाइट देखने को मिलती है। हालांकि वो हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट है बट उसमें आपको दोस्तों प्रोजेक्टर लाइट मिलती है प्लस एक बल्ब लाइट आपको देखने को मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि जो एन एस की लाइट है वो टू ट्वेंटी एफ से ज़्यादा बेहतर नहीं है, तो लाइट आपको टू ट्वेंटी एफ में ज़्यादा मिलेगी। बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, पहले डन सिंगल लैप आपको बता दूँ वो दोनों में आपको बल्ब मिलेंगे। अब आते हैं सस्पेंशन में। दोस्तों सस्पेंशन में टू ट्वेंटी एफ में आप लोगों को टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है, बट एन एच टू हंड्रेड में आपको पता है दोस्तों यू एस डी यानी कि अप से डाउन सस्पेंशन देखने को मिलता है, जो कि लास्ट टाइम कंपनी ने अपडेट किया था बजाज वालों ने। तो जाहिर सी बात है दोस्तों एन एस में आपको लोगों को थोड़ा बेहतर सस्पेंशन देखने को मिल रहा है। टायर साइज में आपको बता दूं टू ट्वेंटी एफ में फ्रंट में आपको हंड्रेड एटी, सौ अस्सी के आसपास की जो सॉरी टू ट्वेंटी एफ में नाइनटी नाइनटी की टायर देखने को मिलती है, बट एन एस में आपको हंड्रेड एटी के आसपास की टायर मिलेगी। ब्रेकिंग में आते हैं, ब्रेकिंग में एक मेजर फ़र्क है। पहले हम टू ट्वेंटी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों टू ट्वेंटी एफ में आपको बता दूं single channel anti lock braking system देखने को मिलता है, ये ए बी एस है जो कि सिंगल चैनल ए बी एस आपको मिलेगा। और अगर बात करें प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में आपको टू एटी, दो सौ अस्सी एम एम की जो प्लेट है वो आपको टू ट्वेंटी एफ में देखने को मिल जाती है।
जो कि थोड़ी छोटी है एज कंपेयर टू एनएस। अब हम चलते हैं एनएस की ब्रेकिंग में। दोस्तों एनएस में आपको स्पेशल फीचर में डुअल चैनल एंटीलॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको देखने को मिल जाता है। फिर अगर बात करें प्लेट साइज़ के बारे में तो एन एस टू हंड्रेड में आप लोगों को जो प्लेट साइज़ देखने को मिलती है वो मिलती है दोस्तों तीन सौ एम एम की। जी इसमें थ्री हंड्रेड एम एम है, टू ट्वेंटी एफ में टू एटी एम एम है, तो थोड़ा सा जो फ़र्क है वो आपको देखने को मिल जाता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। पहले हम 220F के बारे में बात करेंगे। दोस्तों 220F में 220 सीसी का oil cool twin spark plug D T S I F I engine देखने को मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, 220 मैक्सिमम पावर में 20.4 का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 18.55 का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि पावर एंड टॉर्क आपको काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। कूलिंग सिस्टम है ऑयल कूलिंग जो इंजन है वो आपको इसमें देखने को मिलेगा। फ्यूल सिस्टम है बाइक में आपको एफआई देखने को मिलता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। वन नंबर ऑफ सिलेंडर के साथ में इसे डिज़ाइन किया है। इसकी बोर साइज 67 mm की, स्ट्रोक साइज 62.4 mm की है। ध्यान रखिए 220F में आपको पाँच गियर मिलते हैं। अब चलते हैं हम एनएस के इंजन में। दोस्तों एनएस में आपको one double nine point five C C का liquid cool triple spark plug four, four valve F I D T S I engine मिलता है। दोस्तों टू, एन एस टू हंड्रेड में आपको ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव की पी एस पावर मिलती है और एटीन पॉइंट सेवन का जो टॉर्क वो आपको एन एस टू हंड्रेड में देखने को मिलेगा। मतलब टू ट्वेंटी एफ के कंपेयर में एन एस में आपको ज़्यादा पावर मिली, क्योंकि ऑब्वियसली बात है भाई एन एस एक लिक्विड कूल इंजन है, टू ट्वेंटी एफ एक ऑयल कूलिंग इंजन है, तो इसका काफ़ी फर्क पड़ता है। टू ट्वेंटी एफ में आपको कूलिंग में लिक्विड कूल मिलेगा, फ्यूल सिस्टम में एफ आई मिलेगा। टू ट्वेंटी एफ में आपको छः गियर मिलते हैं, टू सॉरी एन एस में आप लोगों को छः गियर मिलते हैं और टू ट्वेंटी एफ में आपको पाँच गियर देखने को मिलते हैं। तो ये भी एक मेजर डिफरेंस जो आपको दोनों बाइक में देखने को बीच दोनों में देखने को हमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है। सो ये तो दोस्तों दोनों का कंप्लीट इंजन कंपैरिजन। बात कर लेते हैं माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। पहले बात करते हैं टू ट्वेंटी एफ के बारे में। दोस्तों टू ट्वेंटी एफ फोर्टी के आसपास का माइलेज निकालती है। जीरो टू हंड्रेड में टेन पॉइंट फाइव सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको वन थर्टी फाइव से वन फोर्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो है वो आपको टू ट्वेंटी एफ में देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें एन एस दो सौ के बारे में तो एन एस में दोस्तों आपको मैक्सिमम बता दूं माइलेज थर्टी फाइव के आसपास का माइलेज देखने को मिलता है। टू ट्वेंटी एफ से थोड़ा सा कम है क्योंकि एन एस में पावर ज़्यादा है। जीरो टू हंड्रेड में एन एस को लगभग टेन पॉइंट टू एट सेकेंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी वन फोर्टी फाइव से वन फिफ्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास की देखने को मिलेगी। तो थोड़ा सा परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा बेटर अपनी एन एस में देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आते हैं रियर प्रोफाइल में। टेल लाइट में पहले बात करते हैं एनएस के बारे में, तो टेल लाइट में आपको एलईडी देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों जो टेल लाइट है उसमें दोस्तों आपको एलईडी टेल लाइट के साथ में रियर में इस बाइक में वन थर्टी सेवेंटी की टायर मिलते हैं। रियर में बाइक में दो सौ तीस एम एम की डिस्क प्लेट है। रियर में बाइक में आपको नाइट्रो मोनोशॉक जो सस्पेंशन है वो आपको एनएस में देखने को मिल जाता है।
वही दोस्तों अगर हम बात कर ले अपनी 220F के बारे में तो 220F में भी आपको टेल लाइट एलईडी मिलेगा। रियर में आप लोगों को बाइक में 220F में 230 mm की प्लेट मिलती है। रियर में 120 80 के टायर है। रियर में भी आपको इसमें भी नाइट्रो मोनोसॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। तो 220F और NS almost same है, लेकिन रियर में आपको 220F में नाइट्रो मोनोसॉक एब्जॉर्बर मिलते हैं, NS में मोनोसॉक सस्पेंशन है। NS के सस्पेंशन थोड़े बेहतर निकल कर आते हैं। अब चलते हैं दोस्तों स्पीडोमीटर की तरफ। पहले हम बात करेंगे 220F के बारे में। सो 220F में आपको एनालॉग विद डिजिटल मीटर जो आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर डिजिटल है, टेकोमीटर एनालॉग है, ट्रिप मीटर डिजिटल है, ओडोमीटर डिजिटल है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, साइड इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमिक इंडिकेटर है। ये सारे फीचर आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन गियर इंडिकेटर नहीं आता। बात करें हम अपनी NS के बारे में दोस्तों, NS में भी आपको एनालॉग विद डिजिटल मीटर ही आपको देखने को मिलता है। इसमें भी आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर डिजिटल है, टेकोमीटर एनालॉग है, ट्रिप मीटर डिजिटल है, ओडोमीटर डिजिटल है, फ्यूल गेज है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है, प्लस NS में आपको गियर इंडिकेटर भी देखने को मिलता है जो कि 220F में नहीं मिलता। तो NS का एक बड़ा प्लस पॉइंट हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों के डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। पहले हम NS के बारे में बात करेंगे। NS का ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ अड़सठ एम एम का, सीट हाइट है 805 mm की, व्हील बेस है तेरह सौ तिरसठ एम एम का, कर्व वेट है 158 केजी का, और वन जो हाइट है वो 1075 mm के आसपास की मिलेगी। फ्यूल टैंक कैपेसिटी NS की 12 लीटर की देखने को मिलती है। अगर बात करें 220 की, तो 220 की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ज़्यादा है, 15 लीटर है। सीट हाइट 795 mm है, व्हील बेस 1350 mm है, कर्व वेट एक सौ पैंसठ एम एम के आसपास का जो है हमें देखने को मिलता है 220F का। सो ये था दोस्तों brand new NS 200 versus brand new 220F का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों दोनों में कौन सी अच्छी है, तो भाई मैं यही बोलना चाहूँगा कि दोनों बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी है, बट एकदम आप अगर आप परफॉर्मेंस लवर है तो आपको NS के साथ में जाना चाहिए, और अगर आप एकदम ज़्यादा परफॉर्मेंस लवर नहीं है तो फिर आप 220F के साथ में जा सकते हैं, क्योंकि 220F ज़्यादा कंफर्ट बाइक मुझे लगती है as compare to NS 200। बाकी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को कौन सी अच्छी लगी। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।